मूवी को टाइम में लगा 20 से 30 सेकेंड आपके सामने प्रूफ करने के लिए टॉप 10 सर्वाइवर मूवी के अंदर डिजफ करती है तो अभी का हम रिव्यू करेंगे टॉप 10 सर्वाइवर मूवी अवेलेबल ऑन यूटूब हमारी लिस्ट में 10 नंबर पर मूवी आती है कास्ट अवे यह सन 2000 में आई थी एक एडवेंचर ड्रामा मूवी है आएम डीवी ने इसको 7.8 की बहुत बढ़या रेटिंग दे रखी है इसको टू आसकर अवार्ड नॉमिनेशन भी मिले है नंबर नाइन पर अपकलेप्ट यह सन 2006 में आई थी एक एक एडवेंचर मूवी है आएम डीवी ने इसको 7.8 की बहुत बढ़या रेटिंग दे रखी है यह मूवी आई यह साल 2000 नंबर एट पर लाइफ ऑफ पाई यह सन 2012 माई थी एक एडवेंचर ड्रामा मूवी है आएम डीवी ने इसको 7.9 के आउट आफ तैन में से रेटिंग दे रखी है यह 4 आसकर अवार्ड जी टीवी है नंबर सेवन पर हमारी मूवी आचर टचिंग दी वाइड यह संद 2013 माई थी एक एडवेंचर डोकुमेंटरी के ऊपर मूवी बेस्ट है आएम डीवी ने इसको 8.9 की रेटिंग दे है आउट आफ तैन में से यह मूवी 10 बार नोमिनेशन में आई है और 8 बार यह आवार्ड जीती है नंबर सिक्स पर हमारी मूवी आती है दिमार्ट जी अब तक कि सबसे जादा आसकर नोमिनेशन वाली मूवी है सन 2015 मूवी ने इसको 8.9 की रेटिंग दे है आउट आट बार थाherعة नोमिनेशन मूवी आती है हमारी फोर्ट नमबर पर मूवी आती है रूमिय सन 2015 में आई थी एक ड्रामा थ्रेलर मूवी है आएम डिवी ने इसको 8.2 की रेटिंग दे रखिया है आउट आफ तैन में से इस मूवी ने ओस्कार रवार्ड जीत रखते है तीन बार इसरे नमबर पर हमारी मूव आती है इंटू दी वाइंड ये सन 2007 में आई थी ये एक ड्रामा एडवेंचर मूवी है आएम डिवी ने इसको 8.1 की रेटिंग दिया है आउट आफ तैन में से इस मूवी ने दो ओस्कार अवार्ड चीत रखते है सेकेंड नमबर पर हमारी मूवी आती है 12 एयर्स असेल भी सन 2013 मा एक हिस्ट्री ड्रामा मूवी है आएम डिवी ने इसको 8.1 की आउट अफ तैन में से बहुत ही बड़ा रेटिंग दे रखी है इस मूवी बें 3 ओस्कार अवार्ड जीत रखते है हमारी पहले नमबर पर और धमागदार मूवी आती है मैड मैक्स इसन 2015 में आई थी एक एक्शन एडवेंचर मूवी है आएम डिवी ने इसको 8.1 की रेटिंग दिया आउट अफ तैन में से इस मूवी ने छे बार आसकर अवार्ड जीत रखे चलिए तो अब इस वीडियो करते हम एंड अगर आपको वीडियो चलाओ तो वीडियो लाइक एंड चैनल को सबस्क्राइब करेंदान सबसे पहले तो आप कमेंट करके हमें बताइए आपकी इस लिस्ट में से सबसे बड़े मूवी आपको कौन से लगी और तक कि लिए